हेलो विद्यार्थियों, LV Classes के इस न्यू लाइव स्ट्रीम में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस लेक्चर में मैं आप सभी को यहाँ पर जो है समाकलन के अनुप्रयोग के कुछ अन्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है सॉल्व करवाऊंगा। इसके पहले जो है समाकलन के अनुप्रयोग की एक क्लास हो चुकी है लगभग ढाई घंटे की, जिसमें आपको बेसिक फार्मूले जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं वो सभी बताए गए थे। इसके अलावा जितने तरह के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं वो भी लगभग वहाँ पर जो है सॉल्व कराए गए थे। तो अगर आपने इसके पहले का लेक्चर नहीं देखा है तो उससे ज़रूर देख लीजिएगा। उसका लिंक जो है इस सेशन के कंप्लीट होने के बाद इसी के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया जाएगा, तो आप वहां से जाकर इसके पहले का लेक्चर जरूर देखिएगा, तब आपको यहाँ पर जो है सभी बेसिक पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा जितने तरह के यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं वो सब आपको यहाँ पर पता लग जाएंगे। तो जो भी क्वेश्चन उस दिन शेष बच गए थे वो आज जो है यहाँ पर कंप्लीट कराए जाएंगे। तो आप लोग वीडियो में पूरा लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। इसके अलावा सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट जो है यहाँ पर जुड़ जाएं। तो हम लोग यहाँ पर क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो उस दिन लगभग बेसिक क्वेश्चन जो है आपको बताए जा चुके थे जितने तरह के आते हैं। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन बचे हुए थे, जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें क्वेश्चन है कि परवलय एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई एवं सरल रेखा, ये आपको यहाँ पर जो है इसमें रेखा दी गई है, के अंतर्गत क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आपको एक परवलय दिया गया है, ये दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, इसके अलावा आपको रेखा दी गई है एक्स बराबर यहाँ पर दिया गया है फोर वाई माइनस टू, इतना दिया गया है। तो सबसे पहले आपको बताया गया था जब भी वक्र और रेखा दी जाएंगी तो सबसे पहले आपको उन्हें सॉल्व करके जो है प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करना रहता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इससे आप मान लीजिए समीकरण एक और इससे मान लीजिए आप समीकरण दो। तो यहाँ पर इन दोनों को सॉल्व करके आप पहले प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करेंगे। तो समीकरण एक व दो से, अब ध्यान दीजिए जो आपका समीकरण दो दिया गया है, यहाँ पर आपको दिया गया है x बराबर, यहाँ पर आपको दिया गया है इसमें फोर वाई, और यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपको दिया है फोर वाई, यानी कि फोर वाई के बराबर कितना है एक्स स्क्वायर। तो आप इसकी जगह पर कितना लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, इसके अलावा माइनस टू इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या किया गया है, इसमें समीकरण एक से फोर वाई का मान जो है यहाँ पर रख दिया गया है डायरेक्ट एक्स स्क्वायर। तो अब ध्यान दीजिए ये वाला एक्स भी आप उधर ले जाइए, तो ये जब उधर जाएगा तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, ये उधर जाएगा तो माइनस एक्स, इसके अलावा माइनस टू बराबर ज़ीरो। अब आपको यहाँ पर इसके गुणनखंड करने हैं। गुणनखंड करने के लिए हमेशा आपको ये वाला पद देखना रहता है, जैसे कि यहाँ पर आपको दो दिया गया है तो दो के आपको ऐसे गुणनखंड करने रहते हैं कि जोड़ने या घटाने पर जो यहाँ पर गुणे में दिया गया होगा वो आना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर आप इसे क्या लिख सकते हैं, दो गुणे एक, और अगर आप दो माइनस एक कर देंगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। और यहाँ पर एक आपको गुणे में दिया गया है, एक दिया नहीं गया था, आप गुणे में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक्स स्क्वायर माइनस, आप इस वन की जगह पर लिख सकते हैं टू माइनस वन इस प्रकार से। इसके अलावा x माइनस टू बराबर ज़ीरो, यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस इसका आप गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स, इसमें गुणा करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अब ये प्लस का वन एक्स होगा क्योंकि माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा। इसके अलावा माइनस का टू बराबर ज़ीरो, यानी कि इन दोनों में आपका x कॉमन होगा तो यहाँ पर आएगा x माइनस टू, इसमें आप प्लस का वन कॉमन लीजिए, x माइनस टू बराबर ज़ीरो, यानी कि यहाँ पर आएगा x माइनस टू और इसके अलावा दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा x प्लस वन बराबर ज़ीरो। ये इतना आया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यदि एक मान आया है आपका x माइनस टू बराबर मान लीजिए आप ज़ीरो, तो x बराबर कितना आ जाएगा दो। ये यहाँ से आपको x का एक मान मिल गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए दूसरा यहाँ पर दिया गया है x प्लस वन इतना दिया गया है और बराबर यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो। तो जब x बराबर आप ज्ञात करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर वन। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए x का एक मान जो ये वाला आएगा, ध्यान दीजिए ये आपका आएगा माइनस में, क्योंकि प्लस है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो x का मान यहाँ पर जो है ये वाला माइनस में आ जाएगा। अब आपको x के मान मिल गए, यानी कि एक मान इसका दो है और एक मान जो है यहाँ पर माइनस वन है। अब आपको y का मान ज्ञात करना है, तो y का मान ज्ञात करने के लिए जैसे कि मान लीजिए आप समीकरण एक का यूज करिए, समीकरण एक से, तो अब ध्यान दीजिए समीकरण एक से अगर आप y निकालें तो y बराबर ध्यान दीजिए कितना आएगा, फोर इसके बटे में आएगा, यानी कि ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे फोर, इतना बनेगा अगर आप y निकालेंगे तो। तो इसका मतलब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप बता सकते हैं कि यदि x बराबर दो तो y बराबर यानी कि x का मान कितना आया था दो, अगर आप यहाँ पर x का मान दो रखते हैं तो ध्यान दीजिए दो दूनी कितना हो जाएगा चार, और चार से ये वाला चार कट जाएगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा वन, यानी कि अगर आप x बराबर दो रखेंगे तो y का मान कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। इसी प्रकार दूसरा ध्यान दीजिए x बराबर माइनस वन तो Y बराबर अगर आप यहाँ पर माइनस वन रखेंगे और इसका जो है आपको स्क्वायर करना है, तो जब आप माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो इसका मान जो आएगा ध्यान दीजिए वन बाई फोर आ जाएगा, क्योंकि आप माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो y का मान आ जाएगा यहाँ पर वन बाई फोर। इसका मतलब यहाँ पर जो प्रतिच्छेद बिंदु आए हैं, प्रतिच्छेद बिंदु, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए प्रतिच्छेद बिंदु एक आपका आया है, जब आपने दो रखा है x का मान तो y का मान आया है वन। इसके अलावा ध्यान दीजिए दूसरा यहाँ पर जब आपने x का मान माइनस वन रखा तो y का मान आया है यहाँ पर वन बाई फोर। इस प्रकार से ये यहाँ पर जो है प्रतिच्छेद बिंदु आ चुके हैं। बाकी आवाज़ वगैरह बिल्कुल क्लियर आ रही है कि ये नहीं, ये सभी लोग जो है कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। इसके अलावा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जो भी फार्मूला यूज़ किया जाए उसे लिखते रहा करिए, तो आप सभी को यहाँ पर फार्मूले जो है अच्छे से याद हो जाएंगे। बाकी सेशन को लाइक सभी लोग कर दीजिएगा और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल बटन भी वहां पर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे अगले क्लास का नोटिफिकेशन सभी के पास पहुंच जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर हम लोगों को प्रतिच्छेद बिंदु मिल गया है। अब पहले इसका हम लोग यहाँ पर ग्राफ प्रदर्शित करेंगे, तो इसके लिए ध्यान दीजिए, ये मान लीजिए यहाँ पर हो गया एक्स अक्ष और ये यहाँ पर हो गया वाई अक्ष, इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको जो परवलय दिया गया था वो दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, ये समीकरण दिया गया है और इस समीकरण के लिए जो परवलय बनेगा वो आपका इस प्रकार से बनेगा, ये हो जाएगा यहाँ पर परवलय। इसके अलावा आपको रेखा दी गई है और यहाँ पर जो रेखा दी गई है इसके लिए ध्यान दीजिए आपको प्रतिच्छेद बिंदु मिल गए हैं। एक तो आया दो कमा वन, ध्यान दीजिए ये भी मान आपका प्लस में, ये भी मान प्लस में है, इसका मतलब ये जो है इस प्रथम चतुर्थांश में आएगा क्योंकि यहाँ पर दोनों मान जो है प्लस में है। x की तरफ दो, y की तरफ वन, यानी कि ये बिंदु जो है आपका यहाँ कहीं पर आएगा इस प्रकार से दो कॉमा वन, इस प्रकार से, यानी कि x की तरफ ये वैल्यू हो जाएगी दो और y की तरफ वैल्यू हो जाएगी वन। इसके अलावा ध्यान दीजिए minus one comma one by four, इसमें ध्यान दीजिए x का मान ये वाला माइनस में है आपकी बार, तो इसका मतलब ये बिंदु जो है आपका इधर कहीं आएगा इस तरफ, क्योंकि x की तरफ ये वाला मान जो है माइनस में दिया गया है आपको। तो यहाँ पर ये वाला जो बिंदु आएगा ये आपका होगा minus one comma one by four, यानी कि यहाँ पर जो रेखा होगी वो इन दो बिंदुओं से होकर जाएगी, इस प्रकार से ये रेखा यहाँ पर जाएगी। तो यहाँ पर जो ये क्षेत्र आएगा आपका बीच का, इस भाग का आपको यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करना है।
इस वाले भाग का। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो रेखा काट रही है इस जगह से इस बिंदु को काट रही है, अगर इसको हम लोग मिला दें इस प्रकार से और इसको यहाँ पर इस प्रकार से मिला दिया जाए तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं ये तो है मूल बिंदु यानी कि ओ मान लीजिए। इसके अलावा इसको हम लोग मान लेते हैं ए बी, यहाँ पर मान लेते हैं सी और इसको मान लेते हैं डी। इस प्रकार से आप मान लीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जो रेखांकित भाग है इस भाग का आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर इस भाग का आपको क्षेत्रफल निकालना है, तो इसे आप ऐसा लिख सकते हैं, यहाँ पर आप लिख सकते हैं क्षेत्र, ध्यान दीजिए बी ओ सी बी, इस प्रकार से लिख सकते हैं आप, बी ओ सी बी ये हो जाएगा, यानी कि इस भाग का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है, बी ओ सी बी का क्षेत्रफल। इससे हम लोग मान लेते हैं ए से ए बराबर इंटीग्रेशन। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर, यहाँ पर x का मान कितना है माइनस वन, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है आपकी माइनस वन है। इसके अलावा इधर ध्यान दीजिए x का मान कितना है दो, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू कितनी है आपकी दो। तो इसका मतलब अगर यहाँ पर हम लोग ये वाला बिंदु ज्ञात करें तो ये बिंदु आपका होगा दो कॉमा जीरो, क्योंकि x अक्ष पर है तो इसलिए y का मान जीरो हो जाएगा, x की वैल्यू आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर हम लोग ज्ञात करें तो ये वाला जो बिंदु आएगा ये आएगा माइनस वन कॉमा जीरो, इस प्रकार से ये इतना आ जाएगा, क्योंकि x की तरफ की दूरी पता है और ये x अक्ष पर है इसलिए y का मान हमेशा यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो इसका मतलब जो लिमिट आएगी वो x वाली लेंगे हम लोग, तो माइनस वन से यहाँ पर टू ये लिमिट होगी, माइनस वन से टू इतना हो जाएगा यहाँ पर। इसके अलावा फार्मूला आप यूज करेंगे y one minus y two d x, इस प्रकार से। अब यहाँ पर आपको इसमें कुछ पॉइंट समझना है। सबसे पहले ध्यान दीजिए, ये आपको परवलय दिया गया था और परवलय का समीकरण आपको दिया गया था एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, यानी कि ये परवलय का समीकरण दिया गया था आपको एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई। इसके अलावा आपको रेखा का समीकरण दिया गया था एक्स बराबर फोर वाई माइनस टू, इसका समीकरण दिया गया था आपको x बराबर फोर वाई माइनस टू, इतना दिया गया है। अब यहाँ पर है एक y1 और एक है y2। यही पॉइंट अब आपको समझना पड़ेगा कि इसमें से कौन सा आपका y1 है और कौन सा y2 है। इसी के लिए आपको यहाँ पर इस फिगर का यूज करना पड़ेगा। तो अब ध्यान दीजिए इसमें आपको y1 और y2 जो है कैसे पहचानना है। सबसे पहले ध्यान दीजिए इसमें इस फिगर में ध्यान दीजिए, इस रेखा के द्वारा कटा हुआ भाग ये है आपका पूरा, यानी कि ए बी सी डी, ये इस रेखा के द्वारा कटा हुआ भाग है। तो पहले हम लोग यहाँ से इस पूरे भाग का क्षेत्रफल जो है ज्ञात करेंगे। इसका मतलब यहाँ पर ध्यान दीजिए y1 जो है इस रेखा के द्वारा कटेगा, तो इसका मतलब y1 आपका यहाँ से निकलेगा, इस जगह से आपको y1 निकालना है क्योंकि ये रेखा के द्वारा पहले कटा हुआ भाग है। तो अगर आप यहाँ से y की वैल्यू ज्ञात करें तो ध्यान दीजिए दो इधर आएगा आपका तो ये हो जाएगा x, दो जब इधर आएगा तो ये प्लस में आएगा तो प्लस का दो हो जाएगा। इसके अलावा बराबर में कितना बचेगा फोर वाई। जब आप यहाँ से y की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो फोर इसके बट्टे में आ जाएगा, इस प्रकार से इतना आएगा। तो ये y का मान आया, यानी कि यहाँ से ये मिल गया आपको y1। इस प्रकार से आपको यूज करना है। और यहाँ से आपको मिलेगा y2, क्योंकि यहाँ पर क्या किया गया y1 one minus Y two. पहले हम लोग इस रेखा के द्वारा घिरा हुआ पूरा क्षेत्रफल निकालेंगे और इसके बाद इसमें से जो है ये जो परवलय द्वारा कटा हुआ भाग है ये वाला, ये इसको हम लोग जो है यहाँ पर माइनस कर देंगे। यही पॉइंट आपको यहाँ पर हमेशा समझना रहेगा। तो यहाँ से अब आप निकालेंगे y2, तो ध्यान दीजिए अब यहाँ से आप y2 निकालेंगे तो फोर इसके बट्टे में आ जाएगा और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बट्टे फोर। इस प्रकार से बस आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर जो ये फिगर यूज किया जाता है, फिगर में हमेशा आपको ये पहचानना रहता है कि कौन सा आपका y1 है और कौन सा आपका y2 है, क्योंकि बताया गया था कि जो बड़ा होगा उसी से आपको यहाँ पर घटाना है। तो यहाँ पर इस रेखा के द्वारा कटा हुआ भाग ये था, तो पहले हम लोग इस पूरे भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे और उससे इस जो परवलय के द्वारा कटा हुआ भाग है इसको घटा दिया जाएगा। तो यही पॉइंट जो है आपको यहाँ पर समझना रहेगा। गुड इवनिंग राजा जी, बाकी आप काफ़ी लेट हो चुके हैं, बाकी सभी लोग सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा। चलो अब इसमें हम लोग यहाँ पर मान रखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा फिर a बराबर इंटीग्रेशन माइनस वन से टू इतना हो जाएगा। लिमिट हमेशा ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम लोगों ने y वाला पद रखा है, इसलिए जो लिमिट ली जाएगी वो x वाले पद की यहाँ पर ली जाएगी। तो y1 का मान यहाँ से आप रखेंगे ये वाला, यानी कि ये हो जाएगा x प्लस टू बट्टे में हो जाएगा फोर, ये मान हो जाएगा y1 का, माइनस वाई टू का मान आप यहाँ से लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बट्टे फोर, इतना आ जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा dx। इस प्रकार से। तो a बराबर आप चाहे तो इन दोनों पदों को अलग अलग लिख के समाकलन कर सकते हैं और या फिर चाहे तो डायरेक्ट कर सकते हैं। अलग अलग लिखने का मतलब ये कि आप इस प्रकार से लिख सकते हैं माइनस वन से टू, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा x प्लस टू, ये आपको दिया गया बट्टे वाला फोर आप बाहर लिख दीजिए, इसके अलावा dx, फिर यहाँ पर माइनस लगा है, इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखेंगे माइनस वन से टू। यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको बट्टे में फोर दिया गया तो यहाँ पर भी आप ये बाहर लिख दीजिए और यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स। इस प्रकार से आप यहाँ पर ये दोनों पद जो है इसमें अलग अलग भी लिख सकते हैं। तो अब इसके बाद ध्यान दीजिए जब आप यहाँ पर ये दोनों पद अलग अलग लिखेंगे तो ये हो जाएगा फिर ए बराबर एक बट्टे चार। इसका जब आप समाकलन करेंगे तो ये x की पावर आप n मान के चलेंगे, यानी कि पावर में कितना है वन मान के चलिए। तो जब आप इसका समाकलन करेंगे तो ये आ जाएगा x प्लस टू का होल स्क्वायर, यानी कि वन प्लस वन हो जाएगा और बट्टे में भी आ जाएगा टू। लिमिट आ जाएगी यहाँ पर माइनस वन से टू, इतना हो जाएगा। फिर माइनस यहाँ पर हो जाएगा वन बाई फोर। इसी प्रकार से इसका आप समाकलन करेंगे तो ये आ जाएगा एक्स क्यूब और बट्टे में आ जाएगा थ्री, यहाँ पर लिमिट हो जाएगी माइनस वन से टू, इतना हो गया। अब आपको इसमें लिमिट रख देना है बस, यानी कि ए बराबर यहाँ पर हो जाएगा वन बाई फोर, ये वाला दो आप चाहे तो बाहर कर लीजिए, तो यहाँ पर ये बट्टे में दो बाहर हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए जब इसमें आप लिमिट रखेंगे, यहाँ पर आपको पहले रखना है दो, तो जब दो रखेंगे तो दो प्लस दो मिलके कितना हो जाएगा चार, स्क्वायर इतना आ जाएगा। इसके बाद माइनस लगाएंगे दोबारा में, अब आपको यहाँ पर रखना है माइनस का वन, जब यहाँ पर आप माइनस वन रखेंगे तो दो से माइनस एक घटेगा तो आपका एक बचेगा, और एक का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, चाहे तो आप एक स्क्वायर ही लिख दीजिए इस प्रकार से। इसके अलावा माइनस यहाँ पर दिया गया है एक बट्टे चार, ये वाला तीन भी आप बाहर कर सकते हैं, यानी कि बट्टे में इस प्रकार से तीन बाहर लिख दीजिए। एक्स क्यूब की जगह पे वाला मान रखिए तो दो की घात तीन। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर जब आप मान रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन रखेंगे और माइनस वन की घात आपको कितना करना है थ्री, इस प्रकार से ये इतना आ जाएगा। पहले यहाँ पर हमेशा हम लोग अपर लिमिट का मान रखते हैं, इसके बाद जो है लोअर लिमिट का मान रखा जाता है। तो ए बराबर यहाँ पर ये आएगा एक बट्टे आठ, यहाँ पर ध्यान दीजिए चार चौक सोलह माइनस एक, इसके बाद माइनस एक बट्टे बारह, यहाँ पर ध्यान दीजिए दो दूनी चार दूनी आठ, इसके अलावा माइनस ध्यान दीजिए इसका क्यूब करेंगे तो माइनस का वन आएगा और ये प्लस का यहाँ पर हो जाएगा वन। तो यहाँ पर ये आया है ए बराबर। अब इसे अब आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पर आप इसे ध्यान दीजिए घटा लीजिए और इसके बाद लाशा लेके इसे सॉल्व करके अब आप लोग यहाँ पर आंसर जो है इसका कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इसका आंसर जो है लगभग कितना आएगा। तो ये अब आप लोग यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी से इसका आंसर जो है लगभग कितना आएगा।
गुड इवनिंग अमित जी, काफ़ी लेट हैं आप। यहाँ पर आप लोगों को सॉल्व करने में काफ़ी समय लग रहा है, जबकि बहुत ही छोटा सा solution है। यहाँ पर सीधे ये एक बट्टे आठ, सोलह से एक घटाएंगे तो ये आ जाएगा आपका पंद्रह, इसके बाद माइनस एक बट्टे बारह, यहाँ पर ध्यान दीजिए आठ प्लस एक दिया गया है, ये कितना हो जाएगा यहाँ पर नौ। तो यहाँ पर ये ए बराबर ध्यान दीजिए पंद्रह बट्टे आठ माइनस यहाँ पर ये हो जाएगा नौ बट्टे बारह। बस आपको इसका लाशा लेके जो है यहाँ पर अब सॉल्व कर देना है, इसमें बाकी आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। और लाशा लेने के लिए भी चाहे तो आप पहले हर बराबर कर लीजिए दोनों की, या फिर जो संख्या कट रही है उसे आप कैंसिल भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दिया गया, इसे आप कैंसिल कर सकते हैं। तीन त्रिक का नौ, ये हो जाएगा तीन चौक बारह। इसका मतलब ए बराबर, अब आप इसका लाशा ले लीजिए आठ, यहाँ पर आपको आठ दिया गया, ये आ जाएगा पंद्रह माइनस यहाँ पर ध्यान दीजिए चार दूनी आठ, दो बार जा रहा है तो दो से यहाँ पर गुणा करना रहेगा, दो तिहाई छः, इस प्रकार से इतना आ जाएगा, यानी कि ए बराबर अब पंद्रह से छः घटा दीजिए नौ बटे आठ, क्षेत्रफल ज्ञात कर रहे थे इसलिए वर्ग इकाई या फिर आप यूज कर सकते हैं वर्ग मात्रक। तो यहाँ पर ये क्षेत्रफल आ जाएगा नौ बटे आठ। बाकी विजय कुमार जी बिल्कुल सही है नौ बटे आठ आपका, विकास जी आपका भी लगभग सही है। लेकिन जब इस तरह के कैलकुलेशन करने होंगे तो आपको इसमें समय नहीं लगना चाहिए, बहुत ही आसानी से इन्हें आप कर सकते हैं। तो आपको इतना समय जो है यहाँ पर नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप solution में ज़्यादा समय लेंगे तो एग्ज़ाम में जो है आपको वहाँ पर समय कम पड़ जाएगा। इसलिए जो है वहाँ पर आपको जो भी solution होंगे उन्हें जल्दी सॉल्व करना है थोड़ा सा, ताकि आपको जो है वहाँ पर अधिक समय मिल सके अगले क्वेश्चन के लिए। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो आप सभी लोग गुणा भाग जो है करना सीख लीजिए अच्छे से, ताकि वहाँ पर जो है आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में जो है समय ना लगे, ये याद रखिएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि परवलयों वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स और दूसरा दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर फोर बी वाई से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको दो परवलय दिए गए हैं, एक दिया गया है आपको वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स और दूसरा दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर फोर बी वाई। इससे आप मान लीजिए समीकरण नंबर एक और इससे मान लीजिए समीकरण नंबर दो। सबसे पहले आपको बताया गया है कि जो भी वक्र दिए जाएंगे उन्हें सॉल्व करके आपको प्रतिच्छेद बिंदु निकालने हैं, यानी कि x और y के मान निकालने हैं। तो समीकरण एक से हम लोग x का मान जो है इसमें रख देंगे, तो या फिर ध्यान दीजिए, या फिर आप यहाँ से इसमें भी मान रख सकते हैं। तो ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि समीकरण एक से x बराबर, अब ध्यान दीजिएगा समीकरण एक से आप x का मान निकालें यानी कि इसका मान, तो फोर ए इसके बट्टे में आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा वाई स्क्वायर और बट्टे में आ जाएगा फोर ए। ये जो मान आया है इसे आपको समीकरण दो में रखना है। एक से x बराबर वाई स्क्वायर बट्टे फोर ए, ये जो है आपको समीकरण नंबर दो में रखना है। इसे आपको जो है समीकरण दो इसमें रखना है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर दिया गया है, जब आप x की वैल्यू यहाँ से रखेंगे तो इसकी जगह पर हो जाएगा वाई स्क्वायर बट्टे फोर ए का होल स्क्वायर, इतना आएगा। इसके अलावा बराबर यहाँ पर दिया गया है फोर बी वाई, इतना हुआ। यहाँ से हम लोगों ने x का मान ज्ञात करके जो है इसमें रखा है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा y की पावर फोर बट्टे इसका जब स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा चार चौक सोलह। इसके अलावा ए स्क्वायर बराबर में आपको दिया गया है फोर बी वाई, तो ये हो जाएगा y की पावर फोर बराबर, इसका आप इधर गुणा करिए, जब सोलह का गुणा चार में करेंगे तो ये हो जाएगा चौंसठ, इसके अलावा आ जाएगा ए स्क्वायर, फिर है बी और ये हो जाएगा वाई, इतना आया। इसके बाद ध्यान दीजिए y की पावर फोर, इससे आप इधर ले आइए तो माइनस चौंसठ ए स्क्वायर बी वाई बराबर ज़ीरो, इसमें जो है आपका y कॉमन है तो ये आ जाएगा y क्यूब माइनस यहाँ पर हो जाएगा चौंसठ ए स्क्वायर बी, वाई आपने कॉमन ले लिया है, बराबर हो जाएगा ज़ीरो, इतना आया। अब इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए यदि y बराबर ज़ीरो, ध्यान दीजिए यहाँ पर दो गुणनखंड बनेंगे तो एक तो आपका y बराबर आ जाएगा सीधे ज़ीरो, इसके अलावा ध्यान दीजिए दूसरा अब यहाँ पर ये आया है यदि वाई क्यूब, इसके अलावा दिया गया है माइनस चौंसठ ए स्क्वायर बी, इतना दिया गया है और बराबर में है ज़ीरो मान लीजिए। तो जब यहाँ से आप वाई क्यूब ज्ञात करेंगे तो ये दूसरी तरफ जाएगा तो चौंसठ ए स्क्वायर बी इतना हो गया। अब ध्यान दीजिए, इसे आप ऐसा लिख सकते हैं वाई क्यूब बराबर चौंसठ को आप लिख सकते हैं चार की घात तीन। जब चार का गुणा आप तीन बार करेंगे तो चार चौक सोलह चौक चौंसठ हो जाएगा, इतना लिख सकते हैं। इसके अलावा दिया गया है ए स्क्वायर और यहाँ पर दिया गया है बी, इतना। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर है वाई क्यूब, तो जब यहाँ से आप y निकालेंगे और ये थ्री इस तरफ जाएगा तो ये पावर में आपको थ्री दिया गया है, जब ये दूसरी तरफ पलट के जाएगा तो वन बाई थ्री जाएगा। तो इसका मतलब ध्यान दीजिए यहाँ पर तो आ जाएगा फोर, क्योंकि यहाँ पर भी थ्री दिया गया है, थ्री से थ्री कट जाएगा। इसके अलावा ए की पावर दो दिया गया था, ये वन बाई थ्री के रूप में जाएगा तो बट्टे में आ जाएगा थ्री। इसके अलावा यहाँ पर आ जाएगा बी की पावर वन बाई थ्री, इधर थ्री था, जब दूसरी तरफ पलट के जाएगा तो वन बाई थ्री के रूप में जाएगा। तो यहाँ पर थ्री कैंसिल हो जाएगा, इसके बट्टे में आ जाएगा और यहाँ पर भी एक बट्टे तीन हो जाएगा। तो ये मान यहाँ पर आ गया y का। अब आपको y के मान मिल गए, एक मान आपको जीरो मिल गया, दूसरा मान आपको ये मिल गया है। अब यहाँ पर जो आपको x के मान ज्ञात करने हैं, इसके लिए जो है यहाँ पर जो आपको दो समीकरण दिए गए थे, आप इसमें से किसी भी समीकरण का यूज कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग मान लीजिए समीकरण दो का यूज करें तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं समीकरण दो से, समीकरण दो से ध्यान दीजिए, अगर समीकरण दो में आप y बराबर जीरो रखें तो x बराबर कितना आएगा, ध्यान दीजिए इसमें आप y का मान जीरो रखेंगे तो x का मान यहाँ पर जीरो हो जाएगा, यानी कि अगर आप y बराबर जीरो रखेंगे तो x का मान जीरो आ जाएगा। इसके अलावा यदि y बराबर आप ये वाला मान रखें, यानी कि फोर ए की पावर दो बट्टे तीन और b की पावर वन बाई थ्री, तो फिर x का मान कितना आएगा। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर यहाँ पर दिया गया है फोर बी वाई, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर बी इंटू वाई की जगह पर आपको ये वाला जो है मान यहाँ पर यूज करना है। तो अब ध्यान दीजिए ये हो जाएगा फोर, इसके अलावा यहाँ पर आप लिखेंगे ए की पावर दो बट्टे तीन और बी की पावर वन बाई थ्री इतना आया, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए ये चार दिया गया, ये चार दिया गया, स्क्वायर लिख सकते हैं इस प्रकार से। इसके अलावा ध्यान दीजिए ए की पावर दो बट्टे तीन हो जाएगा। इंटू बी की पावर ध्यान दीजिए, यहाँ पर कितना है वन, यहाँ पर कितना है वन बाई थ्री। अगर आप one plus one by three करेंगे तो कितना आएगा, इसका लाशा आएगा थ्री, इधर गुणा हो जाएगा तो थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस वन करेंगे तो फोर आ जाएगा, यानी कि बी की पावर आ जाएगा फोर बाई थ्री। ये चीज़ समझना है क्योंकि यहाँ पर वन था और यहाँ पर वन बाई थ्री था, दोनों आधार बराबर थे इसलिए घातें जुड़ जाएंगी, तो ये इतना आएगा। अब अगर आप यहाँ से x का मान निकालें तो इधर स्क्वायर दिया गया है, ध्यान दीजिए इसका जाएगा तो ये वर्गमूल बन जाएगा, यानी कि इससे आप ऐसा लिख सकते हैं, इधर से स्क्वायर जाएगा तो इधर अंडर रूट में आ जाएगा फोर स्क्वायर, ए की पावर दो बट्टे तीन और बी की पावर चार बट्टे तीन, इतना आया। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आएगा, फिर x बराबर चार का स्क्वायर दिया गया, इसका वर्गमूल आ जाएगा चार, a की पावर दो बट्टे तीन दिया गया तो ये आ जाएगा a की पावर एक बट्टे तीन। इसके अलावा b की पावर चार बट्टे तीन दिया गया है तो b की पावर आ जाएगा दो बट्टे तीन, इतना। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसका वर्गमूल निकालेंगे, यानी कि अगर यहाँ पर हम लोग प्रतिच्छेद बिंदु की बात करें तो प्रतिच्छेद बिंदु सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर जब हम लोगों ने y का मान जीरो रखा था तो x का मान जीरो आया था, यानी कि एक प्रतिच्छेद बिंदु हो जाएगा आपका जीरो कामा जीरो, x और y दोनों मान यहाँ पर जीरो हैं। और दूसरा ध्यान दीजिए, x का मान आया है फोर, a की पावर वन बाई थ्री और b की पावर टू बाई थ्री, इतना आ गया। इसके अलावा कॉमा y का मान ध्यान दीजिए ये दिया गया है, ये हो जाएगा फोर, a की पावर दो बट्टे तीन और इसके अलावा b की पावर एक बट्टे तीन, इस प्रकार से। तो ये यहाँ पर जो है दोनों के प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात हो गए। अब आपको यहाँ पर प्रतिच्छेद बिंदु मिल गए हैं और जब प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात हो जाते हैं तो फिर आप यहाँ पर जो है आरेख बना सकते हैं, यानी कि फिर आपको यहाँ पर जो है इसमें ग्राफ बनाना रहेगा। इसके अलावा आप ध्यान दीजिए, प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करने के बाद अगर आप यहाँ पर ग्राफ बनाएं तो सबसे पहले ध्यान दीजिए ये आपका हो जाएगा एक्स अक्ष और ये हो जाएगा वाई अक्ष। इसमें आपको दो तरह के परवलय दिए गए थे। सबसे पहले ध्यान दीजिए, एक आपको दिया गया था वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, तो ये जो परवलय बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, ये हो जाएगा आपका वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए जो दूसरा परवलय दिया गया था आपको, उसका समीकरण आपको दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर four b y, x square बराबर फोर बी वाई दिया गया है। इसका जो परवलय बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा, ऐसे, ये यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर फोर बी वाई। तो यहाँ पर इन दोनों के द्वारा जो कटा हुआ भाग आएगा ये वाला, इसका मान अब हम लोगों को यहाँ पर ज्ञात करना है, यानी कि इस भाग का आपको यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इसके प्रतिच्छेद बिंदु हम लोगों ने ज्ञात किए हैं। ध्यान दीजिए, ये तो है आपका मूल बिंदु यानी कि जीरो कामा जीरो इस भाग का। इसके अलावा दूसरा ये दिया गया आपको, यानी कि यहाँ का प्रतिच्छेद बिंदु जो आया है आपका ये हो जाएगा फोर ए की पावर वन बाई थ्री और बी की पावर टू बाई थ्री, इतना हो गया। इसके अलावा दूसरा दिया गया आपको फोर ए की पावर टू बाई थ्री और बी की पावर वन बाई थ्री, ये दोनों के यहाँ पर प्रतिच्छेद बिंदु आ गए। अब आपको जो है यहाँ पर इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना, आप चाहे तो इससे मान लीजिए ओ, यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं पी, इस भाग को मान लेते हैं ए बी। आपको इस भाग का क्षेत्र ज्ञात करना है, ये आप अपने अनुसार कोई भी बिंदु मान सकते हैं। अब ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर लिखेंगे इसमें क्षेत्र, ध्यान दीजिए इसे आप लिख सकते हैं O B P A O, इससे लिखेंगे आप O B P A O का क्षेत्रफल इस प्रकार से। तो यहाँ पर आप मान लीजिए ए बराबर, अब ध्यान दीजिए लिमिट यहाँ पर x वाली यूज करेंगे, ज़ीरो से ये वाला भाग यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो से फोर, इसके अलावा a की पावर वन बाई थ्री और b की पावर हो जाएगा टू बाई थ्री, यहाँ पर होगा y one minus y two d x, ये फार्मूला हम लोग यूज करेंगे। अब y one और वाई टू, वाई वन और वाई टू के लिए आप इनका यूज करेंगे। यहाँ से आप निकालेंगे इसमें से वाई वन, वाई वन आपका कैसे निकलेगा, यानी कि y का मान निकालिए। जब आप y निकालेंगे तो ध्यान दीजिए इधर स्क्वायर लगाए, जब इधर आएगा तो ये हो जाएगा under root four a x, ऐसा आ जाएगा। इससे आप ऐसा लिख सकते हैं, चार का वर्गमूल आ जाएगा दो, इसके अलावा लिख सकते हैं रूट ए, और यहाँ पर रूट एक्स को आप ऐसा लिख सकते हैं एक्स की पावर एक बटे दो करके, क्योंकि इसका आपको समाकलन करना रहेगा। इसी प्रकार से यहाँ से आप निकालेंगे इसमें से वाई टू, तो ध्यान दीजिए पहले आप y ज्ञात करिए तो फोर बी इधर आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और बट्टे में आ जाएगा फोर बी, ये मान होगा आपका वाई टू का। तो यही मान अब आपको यहाँ पर रखना है इसमें, तो ये हो जाएगा a बराबर यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो, इसके अलावा लिमिट हो जाएगी फोर, ए की पावर वन बाई थ्री और बी की पावर।
टू बाई थ्री इतना हो गया। आप चाहे तो इन दोनों पदों को अलग अलग भी लिख सकते हैं, यानी कि ऐसा लिख दीजिए वाई वन डी एक्स इतना हो जाएगा। फिर माइनस लगाइए ज़ीरो से फोर ए की power one by three B की पावर टू बाई थ्री और यहाँ पर हो जाएगा वाई टू डी एक्स। अब आपको यहाँ पर मान रख देना है, तो ए बराबर ज़ीरो से फोर ए की power one by three B की पावर टू बाई थ्री इतना हुआ। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब वाई वन का आप मान रखेंगे तो ये आपको दिया गया है, यहाँ पर टू रूट ए दिया गया है, इसका समाकलन नहीं होगा तो टू रूट ए बाहर लिख दीजिए, यहाँ पर आ जाएगा x की power one by two d x, फिर माइनस, इसमें ध्यान दीजिए वाई टू का मान आपको ये दिया गया है एक्स स्क्वायर बटे फोर बी, फोर बी का समाकलन नहीं होगा, इसे आप बाहर लिख दीजिए, यहाँ पर हो जाएगा x square d x, limit आपको दी गई है ज़ीरो, यहाँ पर हो जाएगा four a one by three b की पावर टू बाई थ्री इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा ए टू रूट ए इतना हुआ। इसका आप समाकलन करेंगे तो x की पावर वन बाई टू का समाकलन होता है थ्री बाई टू पावर में और बट्टे में भी आ जाएगा थ्री बाई टू इतना हो गया। लिमिट आपको दी गई है ज़ीरो, यहाँ पर हो जाएगा फोर ए की power one by three B की पावर टू बाई थ्री, इसके बाद माइनस वन बट्टे फोर बी, इसका जब आप समाकलन करेंगे तो एक्स स्क्वायर का समाकलन आ जाएगा एक्स क्यूब बट्टे में आ जाएगा थ्री, इसके अलावा लिमिट हो जाएगी ज़ीरो, यहाँ पर हो जाएगा फोर ए की power one by three B की पावर टू बाई थ्री इतना हो गया। अब आपको यहाँ पर इसमें लिमिट का मान रखना है तो ए बराबर ध्यान दीजिए ये पलट के बाहर आ जाएगा तो दो ऊपर आएगा, इसमें गुणा कर दीजिए आप, दो दूनी चार रूट ए बट्टे में हो जाएगा आपका तीन, ये दो बट्टे तीन बाहर कर दिया गया। इसके अलावा आप ध्यान दीजिए यहाँ पर है एक्स, एक्स की जगह पर आपको ये वाला मान रखना है जब आप लिमिट रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फोर ए की पावर एक बट्टे तीन बी की पावर दो बट्टे तीन इतना हुआ कि पावर ध्यान दीजिए कितना दिया गया तीन बट्टे दो, ये इतना आ जाएगा। एक्स की जगह पर आपको ये वाला मान रख देना है, पावर इतनी हो जाएगी। इसके बाद माइनस दोबारा में आपको एक्स की जगह पे ज़ीरो रखना है तो ये पद आपका ज़ीरो हो जाएगा। इसके अलावा माइनस एक बट्टे इसका आप गुणा कर दीजिए तो चार तीन हो जाएगा बारह बी। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर है एक्स, एक्स की जगह पर आपको ये वाला मान रखना है तो यहाँ पर हो जाएगा फोर ए की power one by three B की पावर टू बाई थ्री की पावर थ्री इतना हो जाएगा।
अब यहाँ पर ये मान आ गया है। अब आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करके जो है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अब आप लोग यहाँ पर जो है इसे सॉल्व करिए, जैसे अभी इससे पहले सॉल्व किया गया था सेम उसी प्रकार से जो है आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना है। इसमें जो है आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। तो इससे आप लोग जो है सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि लगभग कितना आएगा। अरविंद जी नंबर मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। जब ये सेशन कंप्लीट होगा उसके बाद जो है आपको व्हाट्सएप नंबर जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो जब क्लास खत्म होगी तो इसके बाद जो है आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, उसके पाँच मिनट बाद तो वहाँ पर आपको व्हाट्सएप नंबर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। प्रिया जी क्लास के लिए पूछ रहे हैं आप, तो क्लास जो है लगभग डेली जो है छः बजे चलती है, लेकिन जिस दिन क्लास का टाइम जो है ज़्यादा होता है, यानी कि जब क्लास एक घंटे से अधिक की लेनी होनी होती है तो उस दिन क्लास जो है आपके चार या पाँच बजे से स्टार्ट कर दी जाती है। आज की क्लास आपकी एक घंटे से अधिक की थी, इसलिए यहाँ पर क्लास जल्दी स्टार्ट कर दी गई, नहीं तो क्लास लगभग जो है छः बजे स्टार्ट की जाती है डेली। अरविंद जी अगर आपको पेड कोर्स लेना है Physics का तो उसके लिए आप LV Classes ऐप डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पर Physics Booster Course का ऑप्शन आएगा, आपको उसी पर क्लिक कर देना है। वहाँ पर आपको बाई का ऑप्शन आएगा, अगर आप चाहे तो वहाँ पर कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं। अगर कूपन कोड लगा देंगे तो उसका प्राइस जो है और भी कम हो जाएगा। तो वहाँ पर आप कूपन कोड अप्लाई कर लीजिएगा। कूपन कोड में आपको टाइप करना रहेगा Physics 12, बस आपको इतना ही टाइप करके अप्लाई कर देना है, तो वहाँ पर आपको 25% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर जाकर जो है कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको व्हाट्सएप नंबर वहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप एप्लीकेशन में रजिस्टर कर लेंगे तो वहाँ पर आपको बाएं साइड में जो है थ्री लाइंस दिखाई देंगी, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको व्हाट्सएप नंबर, इसके अलावा Instagram, फेसबुक सभी का ऑप्शन दिया गया है, तो वहाँ से आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है कोर्स को ज्वाइन करने में तो आप व्हाट्सएप वहाँ से कर सकते हैं। Physics का जो Booster course लॉन्च किया गया है इसमें पूरी Physics के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, डेरिवेशन रिलेटेड, इसके अलावा थ्योरी रिलेटेड जितने भी शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन हैं, इसके अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल हैं, उन सभी को जो है वन शॉट वीडियो लेक्चर्स में कंप्लीट किया गया है। इसके अलावा उन सभी की पीडीएफ भी वहां पर अपलोड कर दी गई है। तो अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो उस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। उसका प्राइस भी बहुत ही नॉमिनल सा रखा गया है, जिससे कि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। बाकी अगर फिर भी किसी को कोर्स ज्वाइन करने में अगर कोई समस्या आ रही है तो नीचे टेक्निकल टीम का व्हाट्सएप नंबर दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको एप्लीकेशन में ही ऑप्शन मिल जाएगा व्हाट्सएप नंबर का, आप वहां से व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा आप कॉल भी कर सकते हैं। कॉल लेकिन आपको आठ बजे के बाद नहीं करना है शाम को, उसके पहले आप सुबह आठ से शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपकी बात जो है टेक्निकल टीम से हो जाएगी। अरविंद जी, आपने बताया कि आपने पेमेंट कर दिया है, उसके बाद भी आप कोर्स ज्वाइन नहीं कर पाए हैं। ठीक है, आपको व्हाट्सएप कर देना है, आपको वहाँ पर जो है बता दिया जाएगा क्या समस्या है, जो भी दिक्कत होगी वो रिजॉल्व कर दी जाएगी आपकी। ठीक है, आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो क्वेश्चन था हम लोगों का, इसको हम लोग आगे कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर a बराबर ये था फोर रूट ए बटे थ्री इतना दिया गया है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें पावर में दिया गया है आपको तीन बटे दो, जैसे कि यहाँ पर पहले कितना दिया गया चार। इस चार को आप क्या लिख सकते हैं, इस चार को आप लिख सकते हैं दो की घात दो, इस प्रकार से लिख सकते हैं। इस चार को इसके ऊपर पावर लगा दीजिए आप तीन बटे दो, इतना हो जाएगा, ये आपका पहला पद हो गया। इसके अलावा इंटू, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको दिया गया है ए, ए की पावर कितनी है एक बटे तीन, एक बटे तीन, इसमें गुणा हो जाएगा आपका तीन बटे दो से। इसके अलावा ध्यान दीजिए आपको दिया गया है बी, बी की पावर कितनी है दो बटे तीन, इसमें आपका गुणा हो जाएगा तीन बटे दो से। इस प्रकार से आपका ये वाला पद आएगा, ये पहले से आपको जीरो दिया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए माइनस एक बटे बारह बी इतना दिया गया है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए चार की घात कितनी हो जाएगी तीन। इसके अलावा ध्यान दीजिए ए की घात तीन दिया गया है, तीन से ये वाला तीन कट जाएगा तो यहाँ पर ए आ जाएगा। इसके अलावा बी की घात ध्यान दीजिए यहाँ पर तीन से तीन कट जाएगा तो यहाँ पर ये दो आ जाएगा, इतना आ गया। इसी प्रकार से इसमें ध्यान दीजिए, इसमें आपके जो है कुछ पद यहाँ पर कैंसिल होंगे, जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए दो से ये दो कट जाएगा आपका, इसमें तीन से तीन कट जाएगा, यहाँ पर तीन से तीन और दो से दो कट जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपको दिया गया है इसमें ए, इस प्रकार से इतना आ गया। इसके अलावा यहाँ पर ए बराबर ये हो जाएगा फोर रूट ए बट्टे यहाँ पर दिया गया है तीन, इतना आ गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दो की घात कितना है तीन, दो का गुणा आपको तीन बार करना है तो दो दूनी चार दूनी आठ आ जाएगा। इसके अलावा ए की पावर यहाँ पर आएगा एक बट्टे दो और यहाँ पर ध्यान दीजिए बी की पावर आपको दिया गया है तो बी की पावर में आपको कितना आएगा वन, इतना आ गया। इसके अलावा माइनस एक बट्टे बारह, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये बी से एक बी आपका ये कैंसिल हो जाएगा। इसके अलावा गुणे, इसका गुणा आपको तीन बार करना है तो चार चौक सोलह चौको चौंसठ आ जाएगा। इसके अलावा ए बी, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका ध्यान दीजिए चार, इसके अलावा गुणे आठ गुणे ए की पावर एक बटे दो और रूट ए का मतलब भी होता है ए की पावर एक बटे दो, दोनों यहाँ पर जब गुणा होगा तो यहाँ पर आ जाएगा ए, इस प्रकार से इतना आ जाएगा। इसके अलावा दिया गया है बी बट्टे में आपको दिया गया है तीन माइनस, यहाँ पर ध्यान दीजिए आप इसे कैंसिल कर सकते हैं, अगर कैंसिल करेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है इससे आप कैंसिल करिए चार से, चार से अगर कैंसिल करेंगे तो ये आएगा यहाँ पर चार एक कम चार, यहाँ पर बचेगा दो, यहाँ पर हो जाएगा चौबीस, यानी कि चार छः चौबीस। इससे आप कैंसिल कर सकते हैं चार तीन बारह, तो ये आएगा आपका सोलह बट्टे तीन ए बी। उसी प्रकार से यहाँ पर इसका गुणा कर दीजिए बत्तीस ए बी बट्टे तीन, सोलह बट्टे तीन ए बी, दोनों के हर बराबर हैं, इसका मतलब ए बराबर बत्तीस से सोलह घटा दीजिए तो सोलह बट्टे तीन ए बी वर्ग इकाई, या फिर आप बोल सकते हैं वर्ग मात्रक। ये यहाँ पर जो है इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। बाकी विजय कुमार बिल्कुल सही आपने किया है, सोलह ए बी बट्टे तीन आपका बिल्कुल सही है। जिसने भी सोलह टाइप किया है वो गलत है, सोलह नहीं आएगा यहाँ पर, सोलह बट्टे तीन ए बी वर्ग स्क्वायर आएगा। एक बार आप दोबारा से चेक कर लीजिएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सिद्ध कीजिए कि वक्र, आपको यहाँ पर वक्र दिया गया है वाई स्क्वायर बराबर।
फोर एक्स इतना दिया गया है। फिर लिखा है तथा एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, दूसरा दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई। रेखाओं, ध्यान दीजिए रेखाएं आपको दी गई हैं, x बराबर जीरो, x बराबर फोर, फिर y बराबर फोर, y बराबर जीरो से घिरे हुए वर्ग के क्षेत्रफल को तीन बराबर भागों में विभाजित करते हैं। ये आपको यहाँ पर सिद्ध करना है। इसके लिए पहले आप फिगर ध्यान दीजिए तो इससे आप आसानी से समझ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये मान लीजिए एक्स अक्ष है और ये यहाँ पर दिया गया है वाई अक्ष, इस प्रकार से। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर एक परवलय दिया गया आपको वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, यानी कि इसका जब आप समीकरण यानी कि ग्राफ बनाएंगे तो वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स का परवलय इस प्रकार से बन जाएगा। इसके अलावा दूसरा दिया गया है एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, इससे जब आप बनाएंगे तो इसका परवलय जो है इस प्रकार से बन जाएगा। इसके अलावा आपको रेखा दी गई, ध्यान दीजिए x बराबर जीरो और x बराबर फोर, x बराबर फोर, इसका मतलब यहाँ पर ध्यान दीजिए x बराबर फोर जो है आपका यहाँ कहीं पर आएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए इससे जो है यहाँ पर इसको मिला दीजिए इस प्रकार से, और इधर भी इसको मिला दीजिए इतना। तो यहाँ पर यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी वो फोर हो जाएगी। इसके अलावा y बराबर भी फोर आपको दिया गया था, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी फोर हो जाएगी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपका एक वर्ग बन रहा था, क्योंकि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये भुजा फोर है, ये भुजा फोर है, इसके सामने की भुजा ये भी फोर हो जाएगी और ये वाली भुजा भी यहाँ पर इसका जो मान होगा फोर हो जाएगा। इसका मतलब अगर इस बिंदु के निर्देशांक की बात करें तो x का मान फोर और y का मान फोर, ये इतना हो जाएगा फोर कामा फोर। ये आपका मूल बिंदु हो जाएगा जीरो कामा जीरो। इससे आप दूसरे प्रकार से लिख सकते थे, यानी कि ये जो रेखा दी गई है आपकी, इससे ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको x का मान दिया गया है, इसका मतलब इस तरफ y का मान कितना है, जीरो है। ये रेखा आपकी y बराबर जीरो है। उसी प्रकार से इधर वाली रेखा आपकी x बराबर जीरो होगी, क्योंकि इस तरफ जो है x का मान आपका जीरो होगा, तो इतना आएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो परवलय ध्यान दीजिए इस तरह काट रहा है, ये इस वर्ग को जो है तीन बराबर भागों में विभाजित करता है, ये आपको यहाँ पर सिद्ध करना है। इसका मतलब ध्यान दीजिए एक भाग आपका ये है, दूसरा भाग आपका ये है और तीसरा भाग आपका ये है। आप इन तीनों भागों के क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे और उन तीनों का मान जो है बराबर आना चाहिए, आपको सिद्ध करना है। क्या ध्यान दीजिए दिया गया था आपको कि वक्र यानी कि ये परवलय दिए गए थे, ये जो है इन रेखाओं से घिरे हुए वर्ग, इन रेखाओं के द्वारा जो है यहाँ पर ये वर्ग घिरा हुआ है, इसको जो है तीन बराबर भागों में विभाजित करता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो आपको बताया गया ये आपकी रेखा होगी x बराबर जीरो, इधर होगा आपका y बराबर जीरो। इसके अलावा अगर इधर लिखना चाहे तो ये आपका हो जाएगा y बराबर।
चार, इस प्रकार से लिख सकते हैं। और इधर आप लिख सकते हैं यहाँ पर ये आपका y बराबर चार और ये हो जाएगा आपका यहाँ पर x बराबर फोर, इस प्रकार से भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है इसका ग्राफ तैयार करना है। जब आप इसका ग्राफ बना लेंगे तो आपको यहाँ पर जो है कोई समस्या नहीं होगी। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर वर्ग है इसलिए इसकी सभी भुजाएं बराबर होंगी, तो यहाँ पर इसका भी मान चार, इसका भी मान चार और इसका भी मान चार होगा, ये याद रखिएगा। बाकी रेखाओं के समीकरण आपको बता दिए गए, y बराबर जीरो, x बराबर जीरो, ये y बराबर फोर, इधर आप लिख सकते थे x बराबर फोर, इतना। अब ध्यान दीजिए सबसे पहले हम लोग मान लीजिए इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें, तो यहाँ पर पहले आप इनके नाम लिख लीजिए। ये आपका मूल बिंदु है, इसे हम लोग मान लेते हैं बिंदु ओ। इसके अलावा यहाँ पर मान लेते हैं ए बी सी, इतना। इसके अलावा इस भाग को मान लेते हैं पी और इसको हम लोग मान लेते हैं क्यू। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए जो आपका ये वाला वक्र दिया गया है इस प्रकार से, ये जो है बनाया गया है इससे वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स से, यानी कि ये बनाया गया आपको वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स से। और इसके अलावा ध्यान दीजिए ये वाला जो वक्र है ये आपका इससे बना है, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई से, इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए सबसे पहले हम लोग इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, यानी कि जिसमें लिखा गया है नंबर वन। तो इसे आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए ये बिंदु माना गया है ओ, तो ओ ए बी क्यू ओ इस प्रकार से लिख दीजिए, तो आपका यहाँ पर सभी भाग जो है क्लियर रहेंगे। आप यहाँ पर लिख सकते हैं क्षेत्र, इसे आप लिखेंगे ओ, इसके अलावा क्यू बी, क्यू बी, इसके अलावा हो जाएगा ए ओ, ए ओ, यानी कि यहाँ पर जिसमें नंबर वन लिखा गया है इस भाग का हम लोग क्षेत्रफल पहले ज्ञात करेंगे का क्षेत्रफल। तो इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें इंटीग्रेशन, लिमिट ध्यान दीजिए, लिमिट होगी आपकी ज़ीरो से फोर, क्योंकि ये दूरी फोर है। अगर यहाँ पर निर्देशांक निकालेंगे तो इसका मान आएगा आपका फोर कामा ज़ीरो और इधर वाले का मान आएगा आपका ज़ीरो कामा फोर, इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो लिमिट होगी वो होगी ज़ीरो से फोर, ये चीज़ समझना है। यहाँ पर लिमिट हो गई। अब ध्यान दीजिए ये वाला जो भाग है वो इस परवलय के द्वारा कट रहा है। ध्यान दीजिए ये आपका परवलय है, इस परवलय के द्वारा जो है ये वाला आपका भाग कट रहा है। तो यहाँ पर ये होगा, आप यहाँ पर लिख सकते हैं वाई डी एक्स, यानी कि ज़ीरो से फोर। अब यही चीज़ समझना है कि आपको y का मान कौन सा रखना है, क्योंकि ध्यान दीजिए जो नंबर वन वाला भाग है ये इस परवलय से कट रहा है, इस वाले से, और इसका समीकरण आपको ये दिया गया। अगर आप यहाँ से y का मान निकालें इसमें से तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बट्टे फोर, फोर जो है इसके बट्टे में आ जाएगा। तो यहाँ पर y का मान लिखेंगे आप एक्स स्क्वायर बट्टे फोर डी एक्स। इसका आप समाकलन करिए तो एक बट्टे चार ये बाहर लिख दीजिए, एक्स स्क्वायर का आप समाकलन करेंगे तो एक्स क्यूब बट्टे तीन, लिमिट हो जाएगी ज़ीरो से फोर, यानी कि ये आएगा यहाँ पर ध्यान दीजिए एक बट्टे चार, तीन भी आप बाहर कर दीजिए यहाँ पर ये वाला। इसके अलावा ध्यान दीजिए मान रखेंगे यहाँ पर तो ये हो जाएगा चार की घात तीन और माइनस यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो, यानी कि ये आएगा एक बटे यहाँ पर चार गुणे तीन गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको दिया गया है चार की घात तीन, तो यहाँ पर इस चार से इसकी एक घात कैंसिल हो जाएगी और यहाँ पर आ जाएगा दो, इसका मतलब ये आएगा चार चौक सोलह माइनस यहाँ पर ध्यान दीजिए सोलह माइनस नहीं होगा, सोलह बटे तीन, क्योंकि ये चार चौक सोलह हो जाएगा और बट्टे में तीन हो जाएगा, माइनस जो जीरो दिया गया था वो पहले से जीरो हो गया, तो ये आ गया सोलह बट्टे तीन वर्ग इकाई। तो यहाँ पर जो है एक भाग का क्षेत्रफल आ चुका है, यानी कि हम लोगों ने इस वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कर लिया है। अब यहाँ पर जो इसका दूसरा वाला भाग है इसका क्षेत्रफल हम लोग ज्ञात करेंगे, तो इससे आप लिख सकते हैं ध्यान दीजिए ओ क्यू बी पी ओ। अब यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें क्षेत्र ओ, इसके अलावा यहाँ पर हो जाएगा क्यू ओ क्यू बी, ये हो गया आपका ओ क्यू बी, इसके अलावा पी ओ, इस प्रकार से लिख दीजिए पी ओ का क्षेत्रफल। इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए उसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए ये वाला क्षेत्र जो है इस वक्र के द्वारा भी कट रहा है और इस वाले वक्र के द्वारा भी कट रहा है, इन दोनों के द्वारा यहाँ पर जो है ये कट रहा है, तो इसलिए यहाँ पर अब आप यूज करेंगे ध्यान दीजिए इसमें आप लिखेंगे ज़ीरो से फोर, यहाँ पर आप लिख सकते हैं वाई वन डी एक्स और फिर आप लिख सकते हैं ज़ीरो से four Y two D x करके, इस प्रकार से, क्योंकि यहाँ पर ये वाला जो भाग है इसमें आपके ये दोनों वक्र शामिल हैं, ये भी शामिल है और ये भी शामिल है, तो यहाँ पर दोनों आपको यूज करना है। यहाँ से ध्यान दीजिए आप इसमें से निकाल लीजिए वाई वन, वाई वन का मतलब जब यहाँ से आप वाई वन निकालेंगे तो कितना आएगा, इधर से स्क्वायर हटेगा, इधर रूट लग जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा रूट का फोर एक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो से फोर, इसके जगह पे हो जाएगा root four x d x minus zero से फोर वाई टू। अब इसमें ध्यान दीजिए दूसरा आपको यहाँ से निकालना है ये वाले पर वाले से, क्योंकि ये भी काट रहा था, यहाँ से वाई निकालेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई फोर आएगा, ये आएगा x square by four d x, इतना हो गया। बस आपको यहाँ पर याद रखना है इसमें दोनों वक्र जो है एक दूसरे को काट रहे थे, इसलिए यहाँ पर जो है पहले भाग से दूसरे वाले भाग को जो है घटाएंगे। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है जैसे कि यहाँ पर आपको दिया गया ध्यान दीजिए रूट फोर एक्स, अगर चार का वर्गमूल निकालेंगे तो दो आ जाएगा, इसे आप बाहर लिख दीजिए। इसके अलावा जीरो से फोर, यहाँ पर रूट एक्स का मतलब एक्स की power one by two d x minus, अब ध्यान दीजिए इस वाले भाग को अभी हम लोगों ने सॉल्व किया था, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए जीरो से four x square by four d x, इस भाग को सॉल्व किया गया था तो कितना आया था सोलह बटे तीन। यहाँ पर आप इसे सॉल्व करेंगे तो यही आ जाएगा सोलह बटे तीन। आप दोबारा से इसे सॉल्व करके चेक कर सकते हैं क्योंकि इसे हम लोगों ने अभी सॉल्व किया था तो इतना आ जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा दो, इसका जब आप समाकलन करेंगे तो ये आएगा x की पावर तीन बट्टे दो और बट्टे में हो जाएगा तीन बट्टे दो। लिमिट आपको दी गई है जीरो से फोर माइनस सोलह बट्टे तीन, इतना हुआ, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा फिर ध्यान दीजिए दो, ये पलट के ऊपर जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा दो बट्टे तीन। यहाँ पर लिमिट रखेंगे इसमें x की जगह पर तो ये हो जाएगा चार की घात तीन बट्टे दो, तीन बट्टे दो माइनस ज़ीरो रखेंगे x की जगह पर तो ज़ीरो हो जाएगा, माइनस में आएगा सोलह बट्टे तीन, यहाँ पर ये हो जाएगा सोलह बट्टे तीन, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा दो दूनी चार बट्टे तीन गुणे, यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको दिया गया है चार की घात तीन बट्टे दो, चार को आप लिख सकते हैं दो की घात दो, उससे ये वाला दो आपका कट जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इससे आप ऐसा लिख सकते हैं दो की घात दो की होल पावर तीन बट्टे दो करके ऐसा। तो अब यहाँ पर ये कट जाएगा आपका, इसका मतलब ये आएगा चार बट्टे तीन गुणे, इसका ध्यान दीजिए दो की घात तीन आएगा, दो की घात तीन का मतलब दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा, माइनस सोलह बट्टे तीन। यहाँ पर ध्यान दीजिए आठ चौक बत्तीस बट्टे तीन माइनस सोलह बट्टे तीन, दोनों के हर बराबर हैं, बत्तीस से सोलह घटाएंगे तो ये भी आ जाएगा आपका सोलह बट्टे तीन वर्ग इकाई। अब ध्यान दीजिए पहले भाग का हम लोगों ने क्षेत्रफल ज्ञात किया था तो यहाँ पर आया था सोलह बट्टे तीन, यानी कि इस वाले भाग का। फिर हम लोगों ने दूसरे भाग का क्षेत्रफल ज्ञात किया तो इसका भी मान आया सोलह बट्टे तीन, दो बराबर हो गए। अब इसी प्रकार से आपको इस तीसरे वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और इसका भी मान जो है यहाँ पर सोलह बट्टे तीन आना चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ये वाला भाग है आपका, ध्यान दीजिए इस तरफ वाला, वो इस वक्र के द्वारा कट रहा है, यानी कि इसके द्वारा ध्यान दीजिए। तो यहाँ से अगर हम लोग x का मान निकालें, इसके लिए ध्यान दीजिए अगर यहाँ से हम लोग x की वैल्यू ज्ञात करें तो फोर बट्टे में आ जाएगा, वाई स्क्वायर बट्टे फोर इतना आएगा। तो यहाँ पर जो ये वाला आपको भाग दिया गया ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखेंगे O P B C O, इससे आप ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखिए क्षेत्र ओ पी, इस प्रकार से ओ पी बी, इसके अलावा यहाँ पर हो जाएगा सी ओ, सी ओ, यानी कि ये जो है तीसरे नंबर का हम लोग क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे।
का क्षेत्रफल। तो इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर अब की बार यहाँ पर ध्यान दीजिए जीरो कामा चार, जीरो कामा जीरो, तो अब की बार हम लोग वाई वाली लिमिट यूज करेंगे, जीरो से फोर, जीरो से फोर और यहाँ पर हो जाएगा एक्स डी वाई। इस प्रकार से लिमिट यहाँ पर हम लोग वाई वाले लेंगे। तो ये हो जाएगा आपका जीरो से फोर, एक्स की जगह पर आप मान रखिए, एक्स की जगह पर जब यहाँ से मान निकालेंगे तो ये आएगा वाई स्क्वायर बट्टे फोर, यहाँ पर हो जाएगा डी वाई। बस आपको इसमें मुख्य पॉइंट यही याद रखने हैं कि जैसे आपने ये वाला भाग लिया तो अब ये भाग जो है किसके द्वारा कट रहा है, इस वाले परवलय के द्वारा, तो आपको यहाँ पर इस परवलय का मान लेना है। आपने ये वाला भाग लिया था तो ये इस परवलय के द्वारा कट रहा था तो वहां पर इसका समीकरण यूज किया गया था। बाद में आपने ये वाला भाग लिया तो इसमें दोनों परवलय आ रहे थे इसलिए दोनों के मान यूज किए गए। तो आपको ये चेक करना रहेगा कि कौन सा भाग जो है किस वक्र के द्वारा काटा गया है, उसी के अनुसार आपको यहाँ पर मान रखना है। अब आपको बस इसका समाकलन कर देना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वन बाई फोर, इसका आप समाकलन करेंगे तो वाई क्यूब बट्टे में आ जाएगा तीन, लिमिट हो जाएगी वाई से फोर, जीरो से फोर इतना हो जाएगा, यानी कि वन बाई फोर। यहाँ पर ध्यान दीजिए तीन आप बाहर कर दीजिए, एक बट्टे तीन। यहाँ पर ध्यान दीजिए आप इसे मान रखिए वाई की जगह पे तो चार की घात तीन माइनस दोबारा में जीरो रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। इसका मतलब एक बट्टे बारह गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर आएगा आपका चार चौक सोलह चौको चौंसठ, इतना हो गया। इससे आप यहाँ पर जो है चार से कैंसिल कर सकते हैं। अगर चार से कैंसिल करेंगे तो ये ध्यान दीजिए यहाँ पर आएगा चार एक कम चार, चार छः चौबीस, और ये हो जाएगा चार तीन बारह, सोलह बट्टे तीन वर्ग इकाई। यहाँ पर तीनों भागों के क्षेत्रफल बराबर आ गए। पहले भाग का क्षेत्रफल हम लोगों ने ज्ञात किया था तो सोलह बट्टे तीन आया था, ये आप देख सकते हैं पहले भाग का क्षेत्रफल है, ये आपका तीसरे भाग का क्षेत्रफल है, और इसके अलावा ये जो है यहाँ पर दूसरे भाग का क्षेत्रफल था सोलह बटे तीन, यानी कि तीनों भागों के क्षेत्रफल यहाँ पर बराबर आ गए। तो अब आपको लास्ट में यहाँ पर लिख देना है कि अतः क्षेत्र, अब यहाँ पर आपको पहले भाग ध्यान दीजिए क्या लिया गया था, ये लिखा है O Q B A O, यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें O Q B A O, इतना हो जाएगा यहाँ पर का क्षेत्रफल बराबर। अब इसके बाद यहाँ पर दूसरे वाले भाग का क्षेत्रफल हम लोगों ने लिया था यहाँ पर दूसरा भाग, ये आप देख सकते हैं O Q B P O, ये हो जाएगा O Q B P O का क्षेत्रफल इस प्रकार से इतना आएगा। इसके अलावा जो तीसरा लिया गया था आपका, ये लिखा गया है O P B C O, यहाँ पर हो जाएगा O P B C O का क्षेत्रफल, यहाँ पर आप लिख सकते हैं क्षेत्र। तो यहाँ पर जो है इन तीनों भागों के जो क्षेत्रफल थे वो बराबर आ गए, यानी कि इसका भी मान आपका सोलह बट्टे तीन आया है, इसका भी मान सोलह बट्टे तीन आया है और इसका भी मान सोलह बट्टे तीन आया है। यहाँ पर वर्ग इकाई, यहाँ पर भी वर्ग इकाई और ये भी हो जाएगा आपका वर्ग इकाई। तो यहाँ पर इन तीनों के जो क्षेत्रफल थे वो बराबर आ गए और यही आपको सिद्ध करना था कि यहाँ पर जो दोनों परवलय और रेखाएं थी ये इसके द्वारा बने वर्ग को जो है तीन बराबर भागों में विभाजित करते हैं। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना रहेगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर है एक्स अक्ष के ऊपर तथा वृत्त x square plus y square बराबर एट एक्स एवं परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स के मध्यवर्ती क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको एक वृत्त दिया गया है, ये दिया गया है x square plus y square बराबर एट एक्स, इतना दिया गया है। इससे आप मान लीजिए समीकरण नंबर एक। यहाँ पर जो वृत्त का समीकरण दिया गया है पहले इसे आप सही रूप में बनाएंगे। सही रूप में बनाने का मतलब है एक्स स्क्वायर, इससे इधर ले आइए तो इधर आएगा तो माइनस का एट एक्स हो जाएगा प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा बराबर ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ये वाला भाग है इस भाग को पहले आप पूर्ण वर्ग बना दीजिए, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए x square minus eight x दिया गया। पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या करना रहता है, जो भी x के गुणे में संख्या दी जाती है हमेशा उसका आधा करते हैं, आधा करने के बाद उसका वर्ग करके उसमें जोड़ा जाता है और घटाया जाता है। जैसे कि ध्यान दीजिए x के गुणे में कितना दिया गया आठ, इसका आप आधा करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो इसका आधा जो आएगा उसी का वर्ग करके हमेशा जोड़ दिया जाता है और उसी का वर्ग करके उसमें घटा दिया जाता है। पूर्ण वर्ग बनाने के लिए कंडीशन याद रखिएगा, जो भी x का गुणांक होगा पहले आपको उसका आधा कर देना है, फिर उसका वर्ग करके जोड़ देना है और उसी का वर्ग करके घटा देना है। इसके अलावा आगे आपको लिखा है इसमें प्लस वाई स्क्वायर बराबर जीरो। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें ये जो दिया गया ये वाला भाग, ये आपका फार्मूला बन जाएगा, यानी कि x माइनस फोर का होल स्क्वायर। अगर आप इसको तोड़ेंगे तो यही आएगा x square plus four square minus two a b होगा तो इतना आ जाएगा, ये इतना बन जाएगा। फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए प्लस का वाई स्क्वायर बराबर इसको आप दूसरी तरफ ले जाइए तो ये प्लस में हो जाएगा। अब ये वृत्त का मानक समीकरण आया है। अगर यहाँ पर आप मानक समीकरण लिखें वृत्त का, ध्यान दीजिए, तो मानक रूप क्या होता है, मानक रूप होता है x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, ये होता है। यहाँ पर h और k ये केंद्र होते हैं, इसका मतलब यहाँ पर जो है ध्यान दीजिए h की जगह पे कितना है इसमें फोर, तो ये आ जाएगा आपका फोर। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर है k, k का मान कितना है जीरो, क्योंकि y केवल दिया गया है, y माइनस कुछ नहीं दिया गया, तो k का मान जीरो हो जाएगा। तो ये केंद्र आएगा आपका चार कामा जीरो, चार, y में आगे कुछ नहीं दिया गया तो जीरो हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम लोग त्रिज्या की बात करें तो आर स्क्वायर ये त्रिज्या होती है, तो आर स्क्वायर बराबर फोर स्क्वायर, यानी कि आर का मान कितना आ जाएगा चार। तो ये आपको केंद्र पता चल गया और त्रिज्या मिल गई। इसके अलावा ध्यान दीजिए आपको इसमें परवलय दिया गया था वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, इससे आप मान लीजिएगा समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर हम लोग समीकरण एक और दो को हल करके पहले प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करेंगे। आप लिख सकते हैं समीकरण एक व दो से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर लिखा है वाई स्क्वायर, और ये ध्यान दीजिए वाई स्क्वायर बराबर कितना है फोर एक्स, तो इसकी जगह पे आप मान रख दीजिए, ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर में आपको दिया गया है एट एक्स, यानी कि x square plus four x, इससे आप इधर ले आइए माइनस एट एक्स बराबर हो जाएगा ज़ीरो, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इसमें ध्यान दीजिए इसे घटा दीजिए, आठ से चार जाएंगे तो यहाँ पर माइनस का चार एक्स आ जाएगा और बराबर में हो जाएगा ज़ीरो, यानी कि इसमें आप एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस फोर बराबर ज़ीरो। यहाँ पर ध्यान दीजिए एक तो आपका आ जाएगा एक्स बराबर ज़ीरो और इसके अलावा दूसरा आप यहाँ पर लेंगे यदि x माइनस फोर बराबर ज़ीरो तो इसका मतलब x बराबर आ जाएगा फोर। तो यहाँ पर आपको x के मान मिल गए, एक ज़ीरो और दूसरा फोर। अब आप y का मान ज्ञात कर सकते हैं। Y का मान ज्ञात करने के लिए आप इसी समीकरण का यूज कर लीजिए, समीकरण दो से। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर x बराबर ज़ीरो, अगर x का मान यहाँ पर आप ज़ीरो यूज करेंगे तो ध्यान दीजिए y कितना आएगा, y बराबर x की जगह आप ज़ीरो रखेंगे तो y का मान भी ज़ीरो हो जाएगा, तो ये मान यहाँ पर इतना आ जाएगा। इसके बाद यदि x बराबर फोर, यानी कि अगर आप x का मान फोर यूज कर रहे हैं तो ध्यान दीजिए यहाँ पर चार रखेंगे तो ये हो जाएगा चार चौक सोलह, वाई स्क्वायर बराबर सोलह, यानी कि y बराबर आप निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। यानी कि यहाँ पर प्रतिच्छेद बिंदु आ जाएंगे, प्रतिच्छेद बिंदु, ध्यान दीजिए x का मान जीरो, y का मान जीरो, तो जीरो कामा जीरो, और इसके अलावा x का मान चार तो y का मान चार। ये आपको यहाँ पर जो है इसमें प्रतिच्छेद बिंदु मिल गए। अब आप यहाँ पर जो है इसका पहले फिगर बनाएंगे, तो इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर ये हो जाएगा x अक्ष और ये हो जाएगा y अक्ष। तो यहाँ पर बात हुई है वृत्त की, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें अब आपको बनाना है वृत्त। इस प्रकार से आप वृत्त बना दीजिए। यहाँ पर जो है ये हो जाएगा वृत्त। यहाँ पर जो वृत्त दिया गया है इससे ध्यान दीजिए, इससे जो है आपको इस x अक्ष के पास से बनाना है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर ये बनाना रहेगा, क्योंकि आप ध्यान दीजिए इसका केंद्र और त्रिज्या आपको पता है। केंद्र चार कामा जीरो है, यानी कि x का मान आपका चार है और y का मान जीरो है, त्रिज्या आपकी चार है, इसका केंद्र आपको पता है फोर कामा जीरो ये हो गया, और त्रिज्या यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो जाएगी फोर। इसके अलावा ये आपका मूल बिंदु होगा जीरो कामा जीरो। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर परवलय और वृत्त का जो परिच्छेद प्रतिच्छेद बिंदु है जीरो कामा जीरो और फोर कामा फोर है। परवलय आपको किस रूप में दिया गया था ये ध्यान दीजिए, परवलय दिया गया आपका वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स। तो परवलय जब आप बनाएंगे तो इस प्रकार से यहाँ पर परवलय आप बनाएंगे, ये यहाँ पर हो जाएगा परवलय। तो इसके द्वारा जो कटा हुआ भाग आ रहा है आपका, यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसको आप यहाँ पर मिला दीजिए इस प्रकार से। ये भाग जो आएगा आपका बिल्कुल केंद्र के पास आएगा। यहाँ पर याद रखिएगा ये वाला भाग आपका केंद्र के पास आना चाहिए, यानी कि यहाँ से जो है मिलता हुआ। इससे जो है पहले आप इस प्रकार से बना दीजिए, इसके बाद जो है आप यहाँ पर परवलय प्रदर्शित कर दीजिए।
इस प्रकार से ये हो जाएगा आपका परवलय। परवलय का समीकरण यहाँ पर हो जाएगा वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, इतना हो गया। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो घिरा हुआ भाग आया है आपको इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी कि इस वाले भाग का आपको इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपका मूल बिंदु मान लीजिए ओ, इसके अलावा ये केंद्र है, यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं ए बी और इसको मान लेते हैं आपका सी, इस प्रकार से इतना मान लेना है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपका फोर है, ये त्रिज्या होगी तो ये भी आपकी फोर होगी, यानी कि इस बिंदु के जो निर्देशांक आएंगे वो आएंगे फोर कामा फोर। इस प्रकार से यहाँ पर ध्यान रखिएगा फोर कामा फोर आएगा ये चीज, क्योंकि ध्यान दीजिए ये त्रिज्या है यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक ये भी त्रिज्या होगी, तो एक्स और वाई दोनों के मान चार होंगे। इसके अलावा ध्यान दीजिए अगर इस बिंदु की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी चार, क्योंकि त्रिज्या, फिर यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी चार होगी, यानी कि इसका मान आएगा एट कॉमा जीरो। इस प्रकार से जो है यहाँ पर आप लिखेंगे, ये बिंदु हो जाएगा आपका आठ कॉमा जीरो इतना। इसके अलावा यहाँ पर आपको मिल गया चार कॉमा चार, तो इस प्रकार से फिगर बन गया। अब आपको यहाँ पर जो ये घिरा हुआ क्षेत्रफल है इसका मान ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए, इससे आप यहाँ पर लिखेंगे इसमें क्षेत्र, अब ध्यान दीजिए इससे आप लिखेंगे यहाँ पर O B A, O B A, इसके अलावा सी ओ, सी ओ का क्षेत्रफल। अब इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको दो पॉइंट समझने हैं। पहले ध्यान दीजिए ये वाला भाग जो है इधर का ये वाला जो दिया गया ये इस परवलय के द्वारा कट रहा है, ध्यान दीजिए इसके द्वारा, और इधर का भाग जो है इस वृत्त के द्वारा कट रहा है। तो यहाँ पर आप इस भाग का क्षेत्रफल अलग निकाल लीजिए और इस भाग का क्षेत्रफल अलग निकाल लीजिए और दोनों को यहाँ पर जोड़ दीजिए। जैसे कि आपका ये वाला भाग है, इसे आप लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए ओ सी बी ओ, इससे आप लिखिए यहाँ पर क्षेत्र ओ सी बी ओ का क्षेत्रफल इतना हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए इसमें प्लस लगाइए। अब जो इधर वाला भाग है यानी कि यहाँ पर आपका सी ए बी सी, इससे आप लिखेंगे यहाँ पर क्षेत्र सी ए बी सी का क्षेत्रफल। यही पॉइंट आपको ध्यान रखना है, क्योंकि जो इस तरफ वाला भाग है आपका, ये वाला भाग यानी कि जो इधर दिया गया है इस प्रकार से, ये भाग जो है आपका इस परवलय के द्वारा कट रहा है, ध्यान दीजिए इसके द्वारा, तो ये अलग है, और ये वाला इधर वृत्त के द्वारा कट रहा है तो ये आपका अलग है। तो इन दोनों के क्षेत्रफल आप अलग अलग ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले इस परवलय के द्वारा जो भाग कटा है, अगर इसका आप मान ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो से फोर, लिमिट ध्यान दीजिए एक्स वाला मान लेंगे आप तो जीरो से फोर इतना होगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं वाई डी एक्स प्लस, इसके बाद ध्यान दीजिए इधर वाला भाग जो है वृत्त के द्वारा कटा है तो यहाँ पर एक्स का मान चार है और यहाँ पर आठ, तो लिमिट हो जाएगी फोर से एट वाई डी एक्स इस प्रकार से। आप चाहे तो इसे वाई वन मान लीजिए और इसे वाई टू लिख सकते हैं। अब दोनों का मतलब आपको समझना है बस, ध्यान दीजिए जीरो से फोर। अब यहाँ पर वाई वन का मान आपको कौन सा रखना है, वो आपको इससे रखना है क्योंकि ये परवलय के द्वारा कट रहा है। तो ध्यान दीजिए अगर आप यहाँ से वाई वन ज्ञात करेंगे तो स्क्वायर हटेगा उधर जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा अंडर रूट का फोर एक्स। यहाँ पर आप लिखेंगे अंडर रूट फोर एक्स इतना हो जाएगा। यहाँ से आप मान निकाल लीजिएगा। इसके अलावा प्लस यहाँ पर ध्यान दीजिए फोर से एट वाई टू का मान आपको इस वृत्त के अनुसार लिखना है। अब वृत्त का जो समीकरण ज्ञात किया गया था वो आप ध्यान दीजिए, ये आया था, यहाँ पर आया है x माइनस फोर का whole square plus y square. इस वृत्त का जो समीकरण ज्ञात किया गया है वो ज्ञात किया गया है x माइनस फोर का whole square plus y square बराबर है फोर स्क्वायर। अगर यहाँ से आप वाई स्क्वायर ज्ञात करें तो ये हो जाएगा फोर स्क्वायर, ये उधर जाएगा तो x माइनस फोर का होल स्क्वायर। यहाँ से आप y ज्ञात करेंगे तो इधर अंडर रूट लग जाएगा, यानी कि फोर का square minus x minus four का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपका ये निकलेगा वाई टू। यही पॉइंट समझना है, ये आपका वृत्त से मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप मान रखेंगे तो अंडर रूट ये हो जाएगा four square minus x minus four का होल स्क्वायर, इसके अलावा हो जाएगा डी एक्स, इतना हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर इसे सॉल्व कर लेना है, बस आपको यहाँ पर इसका क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया चार, चार का वर्गमूल आ जाएगा आपका दो, ये तो वर्गमूल आ जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए जीरो से फोर, यहाँ पर आपको दिया गया है रूट एक्स, क्योंकि आपने चार का वर्गमूल निकाल लिया दो, और रूट एक्स को आपको लिखना है एक्स की पावर वन बाई टू, यानी कि इससे आप लिख सकते हैं एक्स की power one by two d x. इसके अलावा ध्यान दीजिए प्लस यहाँ पर जो पद दिया गया इसमें आप मान लीजिए, इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर आप मान लीजिए इसमें x माइनस फोर बराबर टी।
इतना आपको मान लेना है। अगर आप इसका अवकलन करेंगे तो ये आ जाएगा डी एक्स बराबर डी टी, इतना हो जाएगा क्योंकि चार का अवकलन जो है यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, अब आपको लिमिट भी चेंज करनी है। यहाँ पर आप लिखेंगे कि यदि x बराबर फोर तो t बराबर कितना आएगा, x की जगह फोर रखेंगे तो फोर माइनस फोर, टी का मान ज़ीरो आ जाएगा। इसके अलावा x बराबर एट, यहाँ पर दिया गया एट, अगर आप यहाँ पर एट रखेंगे तो एट माइनस फोर तो t का मान आ जाएगा फोर। ये आपको लिमिट मिल गई। यानी कि अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या लिखेंगे, यहाँ पर हो जाएगा आपका ज़ीरो, क्योंकि जब फोर थी लिमिट तो कितना मान आया था ज़ीरो, जब एट थी तो मान कितना आया था फोर, तो यहाँ पर हो जाएगा इतना। इसके अलावा अंडर रूट यहाँ पर हो जाएगा फोर स्क्वायर माइनस, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये x माइनस फोर आपने किसके बराबर माना है, t के बराबर माना, तो ये हो जाएगा टी स्क्वायर। इसके अलावा dx किसके बराबर है, dt के बराबर है, तो ये इतना हो गया। बस यही पॉइंट आपको यहाँ पर समझना है कि इसमें जो है यहाँ पर हम लोगों ने x माइनस फोर जो दिया गया था इसे आपको t के बराबर मान लेना है, ताकि यहाँ पर जो है आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना आए। तो अब ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर आपको इसका समाकलन कर देना है, दो x की पावर एक बट्टे दो इसका समाकलन करेंगे तो x की पावर तीन बट्टे दो बट्टे में आ जाएगा तीन बट्टे दो, लिमिट हो जाएगी ज़ीरो से फोर, इतना आएगा। इसके अलावा प्लस, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें आपको फार्मूला यूज करना है A square minus X square का। उस दिन जो पहले लेक्चर हुआ था इसका, उसमें आपको यही फार्मूला बताया गया था कि सबसे ज़्यादा इसमें यही फार्मूला जो है यूज होगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जब फार्मूला लगाएंगे तो ये आएगा t by two under root में हो जाएगा four square minus T square, इसके अलावा प्लस यहाँ पर होता है ए स्क्वायर बट्टे टू, इसके अलावा sine inverse x by A, x का मतलब हो जाएगा टी, ए का मतलब हो जाएगा फोर, ये हो गया। अब यहाँ पर लगा है फार्मूला, इसके अलावा ज़ीरो से फोर। अब ध्यान दीजिए एक बार यहाँ पर फार्मूला मैं लिख देता हूँ ताकि आप सभी को जो है याद रहे। ध्यान दीजिए फार्मूला क्या होता है, integration under root A square minus X square d x. अगर इतना दिया गया है तो इसे लिखा जाता है x by two under root A square minus X square plus A square by two sine inverse x by A plus C, इतना होता है। तो वही फार्मूला यहाँ पर यूज़ किया गया है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा दो, इसके अलावा ध्यान दीजिए ये संख्या पलट के ऊपर जाएगी तो ये हो जाएगा दो बट्टे तीन, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर x, x की जगह p वाला मान रखिए तो चार की घात तीन बट्टे दो माइनस जीरो रखेंगे तो ये पद आपका जीरो हो जाएगा, प्लस अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको इसमें रखना है फोर, तो जब आप यहाँ पर फोर रखेंगे तो यहाँ पर फोर बाई टू आएगा, और जब यहाँ पर फोर रखेंगे तो फोर स्क्वायर होगा, और यहाँ भी फोर स्क्वायर दिया गया तो ये इससे घट जाएगा, यानी कि ये वाला पद आपका जीरो हो जाएगा। फिर प्लस दिया गया, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आएगा चार चौक सोलह, सोलह को आप दो से कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा आठ। इसके बाद ध्यान दीजिए साइन इनवर्स टी की जगह पे आपको फोर रखना है तो फोर बाई फोर करेंगे तो ये आ जाएगा वन, इतना आएगा, ये यहाँ पर आया। इसके अलावा माइनस, अब आपको ज़ीरो रखना है, यहाँ ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो, टी की जगह पे ज़ीरो रखेंगे तो साइन ज़ीरो का मान भी ज़ीरो होता है। कुल मिला के आपका दूसरा पद जो है पूरा ज़ीरो हो जाएगा। बस लिमिट रखने में कोई गलती नहीं करना है, इससे ध्यान से रखना है आपको। बताया गया सबसे पहले यहाँ पर फोर रखा गया तो आपका ये वाला पद ज़ीरो हुआ। दोबारा में ध्यान दीजिए यहाँ पर चार चौक सोलह हुआ, सोलह को हम लोगों ने दो से काट दिया, ये आठ आ गया। यहाँ पर फोर रखा गया तो फोर बाई फोर करेंगे तो ये वन आ जाएगा। दूसरे पद में आपको जीरो रखना था तो जैसे ही आप यहाँ पर जीरो रखेंगे पूरा पद जीरो हो जाएगा। यहाँ पर आप जीरो रखेंगे तो साइन जीरो का मान जीरो होता है, इसलिए ये पद भी जीरो हो जाएगा। तो ये इतना आया। अब यहाँ पर हो जाएगा दो दूनी चार बट्टे तीन गुणे, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये चार की घात तीन बट्टे दो लिखा है, इसे हम लोगों ने कई बार सॉल्व किया है। इससे आप लिख सकते हैं दो की घात दो, तो यहाँ पर दो से दो कट जाएगा और दो की घात तीन बचेगा, इसका मतलब आ जाएगा आठ। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर है प्लस, यहाँ पर दिया गया है आठ। इसके अलावा ध्यान दीजिए साइन इनवर्स वन दिया गया, वन मान होता है पाई बाई टू का, यानी कि नब्बे का, तो इंटू में आ जाएगा पाई बाई टू, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर ये आएगा चारों अट्ठे बत्तीस बट्टे तीन plus eight pi by two. अब इसका आपको लाशा ले लेना है और लाशा लेके जो है यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बताना है कि लगभग जो है इसका मान कितना आएगा। तो अब आप लोग यहाँ पर लाशा लेकर जो है इसका मान बताइए। बत्तीस बट्टे तीन प्लस फोर पाई सुदीप जी, ठीक है, वो तो आपने इसे कैंसिल कर दिया है यहाँ पर, इसे दो से आप कैंसिल करेंगे तो ये फोर पाई आ जाएगा। आप चाहे तो ये भी कर सकते हैं, यानी कि बत्तीस बट्टे तीन प्लस फोर पाई अभी ये आया। अभी आपको यहाँ पर लाशा भी लेना है, अगर आप यहाँ पर लाशा लेंगे तो इसका लाशा कितना आएगा, तीन आ जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको दिया गया है बत्तीस प्लस इस तीन का इधर गुणा हो जाएगा तो तीन चौक बारह पाई इतना आ गया। अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, चाहे तो आप इसमें चार कॉमन ले सकते हैं। अगर आप इसमें चार कॉमन लेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा चारों अट्ठे बत्तीस प्लस चार तिहाई बारह, यानी कि थ्री पाई बट्टे में आपको तीन दिया गया है। इस प्रकार से लिख सकते हैं, यानी कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं चार बट्टे तीन, इसके अलावा आठ प्लस थ्री पाई ऐसा लिख सकते हैं। वर्ग इकाई वर्ग इकाई, ये यहाँ पर जो है इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप यहाँ पर इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। इसमें जो है आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सही है आपका आंसर। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर है वक्रों y बराबर x और इसके अलावा लिखा है y बराबर एक्स स्क्वायर के मध्यवर्ती क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक आपको दिया गया है यहाँ पर y बराबर एक्स स्क्वायर और दूसरा दिया गया आपको y बराबर x, इतना दिया गया है। इससे आप मान लीजिए वन, इससे मान लीजिए टू। पहले इन दोनों को सॉल्व करके जो है प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करिए। तो आप लिख सकते हैं समीकरण एक व दो से। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर y बराबर दिया गया एक्स स्क्वायर और y किसके बराबर, x के बराबर, तो यहाँ पर आप रख दीजिए x बराबर हो जाएगा एक्स स्क्वायर। इसे आप दूसरी तरफ ले जाइए तो एक्स स्क्वायर ये दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा बराबर जीरो। दोनों में आपका x कॉमन हो जाएगा, यहाँ पर आएगा x माइनस वन बराबर जीरो, यानी कि यहाँ से आपके दो गुणनखंड बनेंगे, एक तो आपका हो जाएगा x बराबर जीरो और दूसरा यहाँ पर हो जाएगा x माइनस वन बराबर जीरो, यानी कि x बराबर कितना आ जाएगा वन। तो यहाँ पर आपको x के दो मान मिल गए। तो अब आप यहाँ पर जो है समीकरण नंबर दो का यूज करिए। समीकरण दो से y बराबर कितना दिया गया x, अगर यहाँ पर x बराबर जीरो है तो y का मान कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि x और y दोनों बराबर हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पर x का मान वन है तो y का मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर जो प्रतिच्छेद बिंदु आएंगे, प्रतिच्छेद बिंदु एक तो आएगा आपका जीरो कामा जीरो, ये हो जाएगा, और इसके अलावा दूसरा प्रतिच्छेद बिंदु हो जाएगा वन कामा वन, ये। तो ये यहाँ पर आपको दो प्रतिच्छेद बिंदु मिल गए। अब पहले आप यहाँ पर इसका फिगर बना लीजिए। तो ये यहाँ पर हो जाएगा एक्स अक्ष, ये हो जाएगा वाई अक्ष। यहाँ पर आपको परवलय दिया गया है, ध्यान दीजिए एक्स स्क्वायर बराबर वाई दिया गया है और एक्स स्क्वायर बराबर वाई दिया गया है, इसका मतलब इसका परवलय जो है इस प्रकार से बनेगा। इसके अलावा प्रतिच्छेद बिंदु ध्यान दीजिए, जो रेखा काट रही है इसे zero comma zero one comma one, तो जीरो कामा जीरो तो आपका ये होगा, वन कामा वन आपका कहीं प्रथम चतुर्थांश में आ जाएगा इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो है इसे इस प्रकार से ये रेखा जो है यहाँ पर काटेगी। यहाँ के निर्देशांक जो हैं ये वन कॉमा वन हो जाएंगे और यहाँ के निर्देशांक जीरो कामा जीरो हो जाएंगे। आपको इस भाग का क्षेत्रफल जो है ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, इस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए इससे आप यहाँ पर डॉट डॉट करके मिला सकते हैं। अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें रेखांकित भाग का क्षेत्रफल।
रेखांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर इंटीग्रेशन, यहाँ पर ध्यान दीजिए जो रेखांकित भाग दिया गया आपको इसका क्षेत्रफल जो है यहाँ पर ज्ञात करना है। तो इसके लिए सबसे पहले ध्यान दीजिए, अब आपको x का मान मिल गया है, एक ज़ीरो यहाँ से ले सकते हैं, एक वन, यानी कि लिमिट जो आप यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे आप ज़ीरो से वन। इसके अलावा y one minus y two d x ये आपको यूज़ करना है। अब इन दोनों में आपको y one और वाई टू कैसे पहचानना है, अब ध्यान दीजिए। सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर ये रेखा इस भाग को काट रही है, तो यहाँ पर जो है इस पूरे भाग का क्षेत्रफल निकलेगा इस रेखा के द्वारा। तो यहाँ पर y1 जो है ये आपका रेखा से लिया जाएगा, यानी कि जो रेखा दी गई थी आपकी ये y बराबर x, ये इसका समीकरण था y बराबर x, और दूसरा आपका परवलय था यानी कि y बराबर एक्स स्क्वायर यहाँ पर। तो इसमें जो है आपका y1 जो है वो इस रेखा से लिया जाएगा, यहाँ से आपका y1 और यहाँ से आपका y2, यही पहचानना रहेगा इस फिगर में। ध्यान दीजिए पहले ये रेखा इस पूरे भाग को काट रहे हैं, तो पहले जो है इस रेखा के द्वारा घिरा हुआ क्षेत्रफल हम लोग ज्ञात करेंगे और फिर इससे ये परवलय द्वारा जो घिरा क्षेत्रफल है इसको घटाएंगे। इसलिए y1 की जगह पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा जीरो से वन, y1 की जगह पर आप यहाँ से मान रखेंगे तो ये आएगा x, y2 की जगह पर आप यहाँ से मान रखेंगे तो ये आएगा एक्स स्क्वायर, इसके अलावा dx। अब आपको इसका समाकलन कर देना है बस। ध्यान दीजिए जब समाकलन करेंगे तो x का समाकलन आएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, इसका आप समाकलन करेंगे तो x cube by three, limit हो जाएगी ज़ीरो से वन, यानी कि इसमें कुछ करना ही नहीं है। आप x की जगह पे वन रखेंगे, वन का स्क्वायर करेंगे तो वन आ जाएगा। दोबारा में यहाँ पर आप वन रखेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई थ्री, इस प्रकार से इतना आएगा। इसके बाद जब ज़ीरो रखेंगे तो ये पूरा पद ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि इसका लासा आ जाएगा आपका छः, इधर गुणा करिए तीन माइनस दो सीधे एक बटे छः वर्ग इकाई, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से जो है आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना रहेगा। बाकी इसे जो है सुदीप जी ने पहले ही सॉल्व कर लिया है वन बाई सिक्स, बिल्कुल सही है आपका। इसी तरह से सभी लोग जो है सॉल्व करते रहा करिए, तो आप सभी लोगों की तैयारी जो है और भी अच्छी हो जाएगी। ओके सत्यम जी आपका भी सही है बिल्कुल। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर दिया गया वक्र y बराबर एक्स स्क्वायर और y बराबर फोर से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस तरह का क्वेश्चन जो है वो एक नंबर में आता है। इसमें जो है कुछ भी करने की जरूरत नहीं, ध्यान दीजिए जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये मान लेते हैं हम लोग x अक्ष है और ये आपका y अक्ष है। इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको परवलय दिया गया है y बराबर एक्स स्क्वायर के रूप में, यानी कि ये परवलय जो है आपका ऐसे बन जाएगा।
ये हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए रेखा लिखा है y बराबर फोर, y बराबर फोर का मतलब ध्यान दीजिए ये रेखा इस प्रकार से आपको कहीं काटेगी इस तरह से, तो ये वाला मान जो है बताया गया है y बराबर फोर, ये आपको रेखा दी गई है y बराबर फोर वाली। बाकी यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी ये फोर होगी, इसका मतलब यहाँ पर बिंदु आ जाएगा जीरो कामा फोर, ये आपका मूल बिंदु हो जाएगा जीरो कामा जीरो, ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें जो है एक भाग का क्षेत्रफल हम लोग निकाल लेते हैं इस तरफ का, और इसके बाद ध्यान दीजिए इसी तरह का दूसरा विभाग दिया है, तो एक भाग का क्षेत्रफल निकाल के दूसरे में हम लोग यहाँ पर गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अब आप यहाँ पर लिखेंगे अभीष्ट क्षेत्रफल, इसके लिए यहाँ पर हो जाएगा लिमिट, ध्यान दीजिए इसमें ज़ीरो से फोर लिमिट हम लोग y वाली यूज करेंगे, ज़ीरो से फोर इतना हो जाएगा। अगर आप लिमिट y की यूज़ करते हैं तो यहाँ पर जो पद लिखा जाता है वो x वाला यूज़ किया जाता है, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा x dy। आप ध्यान दीजिए अभी आपको बताया गया था कि इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए एक भाग का हम लोग निकाल के यहाँ पर आगे दो से गुणा कर देंगे तो इस पूरे भाग का आपको क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो टू यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो से फोर, लिमिट के लिए याद रखिएगा ज़ीरो से फोर, x का मान आप यहाँ से निकालिए, जब x निकालेंगे तो स्क्वायर इधर आएगा, ये हो जाएगा रूट वाई, यानी कि यहाँ पर x का मान हो जाएगा रूट वाई डी वाई। अब आपको इसका समाकलन कर लेना है। इसके समाकलन में तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए क्योंकि x की पावर वन बाई टू का समाकलन हम लोगों ने कई बार किया है और सेम वही चीज़ है, इससे भी आप वैसा ही लिख सकते हैं, y की पावर वन बाई टू और यहाँ पर हो जाएगा dy। बस आपको इसका समाकलन कर देना है, यानी कि ये हो जाएगा अब दो, इसका समाकलन करेंगे तो y की पावर तीन बट्टे दो और यहाँ पर पावर में तीन बट्टे दो, लिमिट हो जाएगी ज़ीरो से फोर। इसके बाद ध्यान दीजिए दो, ये संख्या पलट के ऊपर आएगी तो यहाँ पर हो जाएगा दो बट्टे तीन, y की जगह पे मान रख दीजिए तो चार की घात तीन बट्टे दो माइनस ज़ीरो। इसके बाद ध्यान दीजिए दो दूनी चार बट्टे तीन इतना हुआ। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर इससे आप लिख सकते हैं दो की घात दो, इससे ये वाला दो कटेगा तो दो की घात तीन आएगा, यानी कि ये आ जाएगा आठ माइनस ज़ीरो, ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस बट्टे तीन वर्ग मात्रक या फिर आप बोल सकते हैं वर्ग इकाई, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना रहेगा।
तो इस चैप्टर के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वो सभी आपको सॉल्व करा दिए गए हैं। इसके अलावा इसके जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूले थे वो आपको इसके पहले वाले लेक्चर में बताए जा चुके हैं। तो अब आप जो है इन दोनों लेक्चर्स को देखकर अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। आपको केवल इतने ही क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने हैं, यहाँ पर आपको सभी तरह के क्वेश्चन लगभग बता दिए गए। अब इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन आपके बोर्ड पेपर में पूछे गए हैं इसके लिए आप अनसॉल्व पेपर का यूज़ करिएगा। इसके अलावा जो भी प्रैक्टिस सेट दिए गए हों उनका यूज़ करिएगा, मॉडल पेपर का आप यूज़ करके उनमें जो भी क्वेश्चन दिए गए हों उन्हें आप जो है आज ही प्रैक्टिस करिएगा। यानी कि आपने तरीका देख लिया है, अब आपको यहाँ पर जो है इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन आपके दिए गए हैं उनको आप सॉल्व करिए तो आपकी तैयारी जो है बेहतर हो जाएगी, उसमें कोई समस्या नहीं होगी आपको अगर आप सॉल्व करेंगे तो। इसलिए आपको यहाँ पर प्रैक्टिस ज़रूर करना है, प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपकी तैयारी जो है और भी अच्छी हो जाएगी। तो अब आज का सेशन हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। बाकी आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।